हेलो क्लास, जय माँ Saraswati student. So student, हम अपना जो हमारा चैप्टर नंबर थर्टीन है ज्योमेट्री, उसमें हमने एंगल्स के बारे में और ट्रायंगल्स के बारे में पढ़ा था। तो हमने हमें हमने कल क्या करे थे, अपने टाइप्स ऑफ एंगल्स कंप्लीट कर लिए थे and types of triangle complete कर लिए थे। सो I hope आप लोगों को वो सब कुछ अच्छे से आ गया होगा। सो, क्योंकि उसके बाद आज हम जो पढ़ने वाले हैं प्रॉपर्टीज़ ऑफ ट्रायंगल पढ़ने वाले हैं। सो, इसमें इसका यूज़ होता है। ओके, और हमें प्रॉपर्टीज़ ऑफ एंगल तभी समझ में आएगा जब हमने क्या अपने ट्रायंगल पढ़े होंगे और एंगल्स पढ़े होंगे। ओके, सो स्टार्ट करते हैं properties of triangle. Okay, the first property क्या है हमारे पास, the sum of any two sides of triangle is always greater than the third side. Means हमसे कह रहे हैं the sum of two sides, अगर हम किसी ट्रायंगल के कोई भी टू साइड, सपोज ये ये साइड, ये ये साइड या ये ये साइड का सम करेंगे तो वो क्या होगी, ऑलवेज क्या होगी, greater than the third side. Okay, so we come to the next point, difference two sides is always less than the third side. अगर हम क्या करें, वन एंड टू इनका डिफरेंस करेंगे वो थर्ड साइड से हमेशा क्या होगा, कम होगा। ओके, सो थर्ड प्रॉपर्टी है हमारे पास, the sum of three angles of triangle is equal to one eighty. हमें कह रहा है कि जो हमारा ट्रायंगल होता है उसके हमारे जो हमारे तीनों क्या होते हैं उसके एंगल्स होते हैं। एक ट्रायंगल में कितने एंगल्स होते हैं, थ्री ना, वन टू एंड थ्री। इनका अगर हम सम करते हैं तो वो किसके इक्वल होता है, वन एटी के इक्वल होता है। चाहे कोई भी ट्रायंगल है उसके क्या होंगे, जो, जो हमारे पास क्या है उसका एंगल्स होंगे उसके इंटीरियर एंगल, तो वो क्या होंगे, वन एटी के इक्वल होंगे। ओके, नंबर फोर्थ है greater angle has greater side opposite to it and the smaller angle has smaller side opposite to it. Means greater angle the greater side मतलब क्या होगा, जिस ओर ग्रेटर एंगल होगा वो कौन सी ग्रेटर साइड होगी, greater side opposite to it and smaller angle is smaller side opposite to it. Okay, ठीक है, नेक्स्ट हमारे फिफ्थ पे चलते हैं। फिफ्थ कहता है हमसे in a triangle of exterior angle equal the sum of two interior opposite angles. तो हमसे कह रहा है कि in a triangle and and exterior angle equal, जो हमारा एक्सटीरियर इंटीरियर क्या होगा, जो हमारे ट्रायंगल के अंदर है, और एक्सटीरियर क्या होगा, जो ट्रायंगल के बाहर है। तो हमसे कह रहे हैं कि इन In a triangle an exterior angle equal, तो जो हमारा एक्सटीरियर एंगल यानी बाहर का जो एंगल होगा वो क्या होगा, equal to to the sum of to the the two interior opposite angle. जो इसके क्या होंगे, इंटीरियर अपोजिट दो एंगल होंगे, सी का अपोजिट कहाँ होगा, ए और बी होंगे, तो इन दोनों का सम किसके इक्वल होगा, हमारे सी का इक्वल होगा। देखो लिखा है ना, angle A, angle C is equal to angle A plus angle B. Okay, so I hope आपको इसकी प्रॉपर्टीज अच्छे से समझ में आ गई होगी। सो, हमारे आगे जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उसमें हमारी क्या प्रॉपर्टीज़ यूज होती हैं। ओके, तो अब चलते हैं नेक्स्ट पेज पे, because हमने कल क्या कर लेते, टाइप्स ऑफ एंगल्स कंप्लीट कर लेते। ओके, सो आगे चलते हैं, हमारे पास क्या है, पाइथागोरस थ्योरम। तो देखो Pythagoras theorem is most important for us because इसका यूज हम आगे अपनी ट्रिग्नोमेट्री में भी बहुत ज़्यादा करते हैं। ओके, तो देखो इस हमारा क्या होता है, जो हमारे पास क्या है पाइथागोरस थ्योरम है, वो होता क्या है, देखो मैंने यहाँ पे लिखा है Pythagoras theorem in a right angle triangle. जो ये पाइथागोरस जो हमारा थ्योरम है वो किस में लगता है हमेशा, जो हमारा क्या होता है राइट एंगल ट्रायंगल होता है। राइट एंगल ट्रायंगल क्या होता है हमारा, ये होता है जिसमें राइट एंगल और राइट एंगल क्या है यानी 90 का हो, तो ट्रायंगल अकेले एक और कर देंगे, ठीक है। In a right angled triangle इसमें क्या होगा, हाई क्या hypotenuse hypotenuse equal to the sum of square of perpendicular and base. Means क्या होगा, जो हमारा क्या हाइपोटेनस होगा वो किसके इक्वल होगा, बेस और परपेंडिकुलर के। बेस क्या होगा हमारा, ये देखो कभी भी हम कोई भी ट्रायंगल जब मेट करते हैं मेक करते हैं तो कैसे करता है, ये बेस हो जाता है। ओके, अगर हम राइट की बात करते हैं तो ये परपेंडिकुलर आ गया, सो इसके बीच में क्या आ गया, हाइपोटेनस आ गया, ठीक है। तो अब देखो ये क्या हुआ, ये क्या हुआ, तो हमें क्या कहता है पाइथागोरस प्रमेय, जो हमारे पाइथागोरस प्रमेय इन हिंदी कहते हैं, पाइथागोरस थ्योरम क्या कहता है हमसे कि जो इसका बेस होगा उसका स्क्वायर प्लस उसके परपेंडिकुलर का स्क्वायर उसके इसके स्क्वायर के इक्वल होता है। मीन्स देखो ये हमें राइट एंगल दे दिया, ओके, यानी ए बी, ए बी का square is equal to A C का स्क्वायर प्लस बी सी का स्क्वायर। ओके, तो हम इससे ऐसे करके फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ पे हमें क्या दे रखा है, एक एग्जांपल दे रखा है, the length of side of a right angle triangle are six semi and eight semi, what is the length of hypotenuse. तो देखो इसको कैसे करेंगे, देखो एग्जाम्पल दे रखा है हमको कि हमें क्या दे रखी है, length of side and angle is six and eight, तो सिक्स एंड एट दे रखी है तो सिक्स बेस कर लेते हैं और ये क्या मान लेते हैं परपेंडिकुलर, तो इसको मान लेते हैं परपेंडिकुलर। ओके, तो देखो हम इसको कर लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना पड़ता है, एक एक right right angled triangle made करना पड़ता है। तो ये हो गया तो इसको हम मान लेते हैं सिक्स सेमी और इसको मान लेते हैं हम एट सेमी, ठीक है। हमें ये निकालना है, ओके, ये हमें फाइंड करना है। अब इसको नेम देते हैं ए बी एंड सी। तो ये किसके इक्वल होगा, देखो सबसे पहले हम क्या करेंगे, आ, हमारे पास इसको ये हमारे पास ये है, ये है, ये है, तो हमारे हमें पता है कि क्या होता है हमारे पास आ, वो पाइथागोरस थ्योरम से ए सी का स्क्वायर इज इक्वल टू किसका, ए बी का स्क्वायर प्लस ए सी का स्क्वायर। तो इसको करेंगे, देखो ए बी का स्क्वायर ए सी का स्क्वायर हमें ये नहीं पता, तो सॉरी ए ए सी नहीं होगा, बी सी होगा, ठीक है, इसको बी सी कर लेते हैं, ओके। तो ए सी का स्क्वायर हमें नहीं पता, ये तो हमें फाइंड करना है। इज़ इक्वल टू हमारा ए बी का स्क्वायर कितना है, सिक्स स्क्वायर, ओके, प्लस हमारा ये क्या है, हमारा ये है एट स्क्वायर, ओके। तो इसको करेंगे, ये, ये क्या आ जाएगा, ए सी का स्क्वायर ऐसे ही रहा, ओके। तो ये हो, ये सिक्स का स्क्वायर कितना होता है हमारा, थर्टी सिक्स, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, एट एट जा सिक्सटी फोर, ओके। सो इसको हम क्या कर लेंगे, देखो इसको प्लस कर लो, कितना हो गया, हंड्रेड आ जाएगा हमारा, सिक्स प्लस फोर टेन, हमारा वन आया कैरी, तो six plus one seven plus three ten, तो ये आ गया हमारा। तो ए सी स्क्वायर बराबर इतना आ गया हमारा, ठीक है। तो अब ए सी बराबर कितना हो जाएगा हमारा, रूट अंडर रूट हंड्रेड। तो अंडर रूट हंड्रेड का हमारा अंडर रूट हंड्रेड किसके इक्वल होता है हमारे, टेन के इक्वल होता है, ओके। तो A C is equal to ten, तो ये कितना हो जाएगा हमारा टेन, ओके। और एक रूल और होता है कि हमेशा क्या होता है, इन दोनों से, इन दोनों की लेंथ से ज़्यादा किसकी लेंथ होती है, हमारे इसकी लेंथ होती है, ओके। सो स्टूडेंट आपको आज पाइथागोरस थ्योरम अच्छे से समझ में आ गया होगा, इसकी प्रैक्टिस कीजिएगा क्योंकि ये हमारे बहुत सारी जगहों पे यूज़ होता है, ओके। Thank you guys.